नमस्कार, मैं कशिश और स्वागत है आपका NEXT9NEWS में। आज की इस रिपोर्ट में बात करें हम shivpal yadav को लेकर। आखिरकार shivpal singh yadav को कब मिलेगी बड़ी जिम्मेदारी, इसको लेकर लगातार सवाल उठते नजर आ रहे हैं। क्योंकि यहाँ पर, अ, जब mulayam singh yadav का निधन हुआ था 10 अक्टूबर को, वो दिन काफी ज्यादा दर्दनाक था। उस दिन देखा गया था कि उस दिन से लेकर जब तक प्रक्रियाएं लगातार चलती रही, क्रियाएं लगातार चलती रही, तो शिवपाल अखिलेश के साथ मौजूद थे। और यहाँ पर जब शिवपाल से सवाल किया गया कि आगे का समीकरण क्या है, तो उन्होंने कहा कि अभी तो हम क्रियाओं में बहुत व्यस्त हैं, mulayam singh yadav के भाई के तो इन सवालों का, अ, मतलब ही नहीं बनता। लेकिन जब 2 से 3 दिन बाद उनसे फिर से सवाल किया गया, तब उन्होंने कहा कि हाँ, बड़ी जिम्मेदारी का इंतजार है और जिम्मेदारी मिलती है तो बखूबी तरीके से निभाऊंगा। लेकिन जब स्टार प्रचारकों की लिस्ट जारी की गई तो उसमें shivpal singh yadav का न्या-, नाम नहीं था, जिसको देखकर कहीं ना कहीं उनकी नाराजगी एक बार फिर बढ़ती नजर आई। लेकिन अब आपको बता दें कि आज गोला गोकर्णपुर में, अ, चुनाव है, उपचुनाव है वहां पर, और उसके लिए स्टार प्रचारकों की लिस्ट जारी की गई थी जिसमें शिवपाल का नाम नहीं था। लेकिन एक बार फिर उनसे सवाल किया गया कि आपको किस तरीके की जिम्मेदारी का इंतजार है, उन्होंने कहा इंतजार है, इंतजार है, बड़ी जिम्मेदारी का इंतजार है। उन्होंने तब भी ये कहा। और साथ ही साथ वो आजम खान को लेकर भी बातचीत करते नजर आए। उन्होंने काफी कुछ कहा कि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आजम खान को फंसाने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि, अ, हेट स्पीच तो हर कोई देता हुआ नजर आता है। आपको बता दूं कि यहाँ पर वो कहते नजर आए आ, कि shivpal yadav से जब पूछा गया कि समाजवादी पार्टी में बड़ी जिम्मेदारी मिलेगी उन्हें, तो उन्होंने कहा कि बखूबी उन्हें जरूर मिलेगी बड़ी जिम्मेदारी और जल्द ही मिलेगी, इस तरीके की उम्मीद लगाई जा रही है। साथ ही साथ उनसे जब सवाल किया गया आजम खान को लेकर, तो उन्होंने कहा कि आजम खान बड़े नेता है, किसी भी दल के नेता को सब लोग सदन में देखना चाहते हैं और हम भी आजम खान को दोबारा से देखना चाहते हैं। लेकिन वहीं पर आजम खान पे हेट स्पीच का मामला लगा था, इसको देखते हुए ये ता-, ये फैसला कर लिया गया था कि 3 साल तक उन्हें जेल और साथ ही साथ 9 साल तक वो चुनाव भी नहीं लड़ पाएंगे, सरकार में कोई काम भी नहीं कर पाएंगे, इसलिए वो अखिलेश और शिवपाल से दूर होते नजर आएंगे। लेकिन अब इंतजार बस यहाँ पर shivpal singh yadav को लेकर है कि आखिरकार उन्हें जिम्मेदारी क्या मिलती है, वो किस तरीके से अपनी बातों को रखते नजर आएंगे। अब आपका क्या कहना है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और बाकी खबरों के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।